अच्छा तो क्वेश्चन है बेसिक Arduino बोर्ड बना सकते हैं अभी which can be used as an external Arduino used from an external Arduino. Uh, मेरे को यूज़ केस नहीं समझा, लेकिन फर्स्ट जो क्वेश्चन था कि बेसिक Arduino बोर्ड बना सकते हैं अभी। बेसिक Arduino बोर्ड एक्चुअली मेरा एक Jitulex प्रोडक्ट है, तो उसको मैं अभी तो नहीं बना सकते क्योंकि ऑलरेडी बना हुआ है वो। तो लेकिन आ, मैं आगे एक वीडियो भी बनाने वाला हूँ जिसमें हम लोग दिखाएँ कैसे पूरा Arduino बोर्ड खुद बना सकते हैं, वो दिखाने वाला हूँ। और बेसिक Arduino बोर्ड बनाना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, उसमें वो सर्किट designing जो है वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है। अगर हम लोग को सिंपल, एकदम ही सिंपल बनाना which can be use from an external Arduino, तो मेरे को थोड़ा समझ रहा है कि अगर हम लोग को एकदम ही सिंपल जैसे Arduino बनाना है, हम लोग क्या कर सकते हैं कि पार्ट्स में जाके हम लोग Arduino का चिप ले सकते हैं। अभी एक चीज़ है, एक्सप्रेस PCB में जो पार्ट्स हैं ये सब, इनमें जो पिन्स हैं वो डिफ़ॉल्ट करती हैं कुछ उनके जो भी इनबिल्ट वैल्यूज़ रहते हैं वो डिफ़ॉल्ट करता है। लेकिन ऑब्वियसली हम लोग को अगर सर्किट बनाना है तो हम लोग को ये सब चेंज करना पड़ेगा। तो इसको सिलेक्ट करके हम लोग यहाँ पे ऐसा कर सकते हैं कि टू एम एम डाल दिया और यहाँ वन पॉइंट टू एम एम, तो हम लोग का अभी ये वर्किंग के लिए काम करेगा। अब नोटिस करना चाहिए कि ये जो नॉच है ये पिन नंबर वन के लिए रहता है, वो इसमें राइट साइड में क्यों दिखा रहा? ये रीज़न ये है कि हम लोग ने बोर्ड टर्नओवर करके रखा, हम लोग पीछे से बोर्ड को देख रहे हैं। ऑब्वियसली हमारा जो आईसी है वो टॉप लेयर से ऊपर से बैठने वाला है। अगर हम लोग को डिज़ाइन करना तो ये टर्न करके हम लोग इस तरह यहाँ से डिज़ाइन करते हैं, तो पिन नंबर वन हमारा राइट साइड में रहता है। तो ये काफ़ी एक अच्छा फीचर जो मेरे को PCB या एक्सप्रेस PCB में लगा, ये बहुत ही यूज़फुल फीचर है। क्योंकि अगर हम लोग, जैसे मैं पहले PCB ड्रॉइड में पीसीबीज़ बनाता था तो उसमें क्या होता था कि ये जो फंक्शन है टर्न ओवर का, बोर्ड टर्न ओवर का, ये इसमें था नहीं। तो मेरे को जैसे जो फुटप्रिंट्स रहते थे उनमें खुद ही इमेजिन करके कि pin number one right side में है, मेरे को डिज़ाइन करना पड़ता था और उसमें थोड़ा कॉम्प्लिकेशंस रहते थे। काफ़ी टाइम बहुत ख़राब बोर्ड बनता था, कभी कभी काम नहीं करता था, मेरे को उल्टा आईसी लगाना पड़ता था। तो इसमें काफ़ी अच्छा फीचर है। तो हम लोग बेसिक Arduino मतलब क्या होता है कि हम लोग ये कर रहे हैं, क्या बोलते हैं, एटमेगा थ्री टू एट पी चिप लिया हम लोग ने और हम लोग को अभी कैपेसिटर और क्रिस्टल लगाना।
क्रिस्टल ये रहा। इसके भी वंस अगेन हम लोग को पिन के डायमीटर चेंज करना रहेगा। अगर हम लोग को ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करना तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि इस सबको ऐसे पहले एडिट कर लेंगे, उसके बाद कंट्रोल ए दबा के सबको सिलेक्ट करके हम लोग यहाँ पे 1.2 तो इसका मतलब क्या मैं यहाँ पे कुछ चेंज नहीं होगा सिवाय पिन्स के, क्योंकि ये सिर्फ होल एंड पैड के लिए हम लोग का फीचर है। ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है जो मैंने देखा है ईजी ए डी ए और ये सब सॉफ्टवेयर्स में नहीं है। एक्चुअली ईजी ए डी ए में अगर ये सिर्फ, अ, सिर्फ ये फीचर होता तो मैं ईजी ई डी ए ही यूज़ करता था, लेकिन सिर्फ यही फीचर की वजह से मेरे को ये एक्सप्रेस PCB यूज़ करना पड़ता। फिर हम लोग, अ, ले लेते हैं कैपेसिटर। अब कैपेसिटर हमारा ये है 1206 वाला, ये यूज़ कर सकते हैं, या तो, अ, पहले तो हम लोग इसको लेयर बदल लेते हैं। अभी मतलब यहाँ पे जो रेड लेयर दिखा रहा है ये हमारा टॉप लेयर पे है, लेकिन हम लोग को ये हम लोग को सिंगल लेयर ही बना रहे हैं हम लोग, तो हम लोग को बॉटम लेयर पे चाहिए। तो हम लोग एक चीज़ कर सकते हैं, हम लोग राइट क्लिक करके layer move to other side कर सकते हैं। मूव टू अदर साइड किया, अब ये बॉटम लेयर पे आ गया। ये भी काफ़ी एक अच्छा फीचर है। तो हम लोग इसको रोटेट कर लेते हैं। उसके बाद में अभी पहले हम लोग को पिन्स आइडेंटिफाई करना है कि क्रिस्टल कहाँ लगना चाहिए, तो उसके लिए हमेशा डेटा शीट, डेटा शीट या पिन आउट हम लोग को साथ में रखना चाहिए। मैं पिन आउट निकाल लेता हूँ इधर। तो ये पिन आउट है हमारा। हम लोग यहाँ पे अगर पिन आउट साइड में रख लें तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि, अ, यहाँ पे एक्सटर्नल ऑसिलेटर पिन 9 और 10 पे है। तो हम लोग यहाँ से काउंट कर सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 और 10, ये दो पिन पे हम लोग को ऑसिलेटर लगाना। तो हम लोग यहाँ पे इसको रख लेते हैं। नहीं, यहाँ पे गलत सेलेक्टेड है, हम लोग को यहाँ से सेलेक्ट करना बॉटम कॉपर 0.5 एम एम रहना चाहिए। और फिर से 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 ये रहा। हम लोग इसको इसके साथ कनेक्ट कर देते हैं, इसको इसके साथ कनेक्ट कर देते हैं। फिर हम लोग को दो कैपेसिटर ईच ये साथ में कनेक्ट हो गया, और इनको साथ में कनेक्ट करके हम लोग को ग्राउंड कनेक्ट करना है। अभी अगर हम लोग ग्राउंड देखें तो इसके जस्ट ऊपर वाला पिन ग्राउंड है, तो हम लोग यहाँ पे ट्रेस लेके ग्राउंड कनेक्ट कर दिया। ये हमारा बेसिकली Arduino बन चुका है, लेकिन एक चीज़ भी बाकी है, हम लोग चाहिए तो एस एम डी रजिस्टर्स लगा सकते हैं या थ्रू होल भी लगा सकते हैं इसकी जगह, उसमें कुछ लिमिटेशन नहीं है। स्पेस का बस कितना स्पेस हमारे पास है वो चीज़ है। और इसको हम लोग को वीसीसी को लगाना, हम लोग ने देखा था एक ग्राउंड पिन के ऊपर ही जस्ट वीसीसी है, तो हम लोग ने इसको वीसीसी पे कनेक्ट कर दिया। अभी हम लोग एक चीज़ देखें तो ये पूरा आईओ जो है यहाँ पे ये हमारा अटक चुका है। इसके लिए इस सिर्फ ये ट्रेस की वजह से, क्योंकि हम लोग को अब ऑब्वियसली यहाँ से अगर कुछ ट्रेस निकालना है तो हम लोग को यहाँ पे जंप्स लगाने पड़ेंगे। तो इससे अच्छा हम लोग क्या कर सकते हैं कि इसको लेके हम लोग पीछे से निकाल लें आईसी के बीच में से, क्योंकि आईसी के बीच में बहुत सारी स्पेस रहती है, हम लोग उसको यूज़ करना चाहिए। हम लोग को हम लोग यहाँ से निकाल लें हम लोग तो यहाँ पे ये बन जाता है। अब एक चीज़ और है कि हम यहाँ पे और दो ग्राउंड और वीसीसी है, हम लोग को ये दोनों को वापस एक ग्राउंड और वीसीसी साथ में कनेक्ट करना। तो हम लोग वो कैसे करेंगे कि ये ग्राउंड लेके हम लोग को ये ग्राउंड कहाँ कनेक्ट करना है, वीसीसी के सामने। तो वीसीसी के सामने हो गया ये, और ये वीसीसी को वीसीसी को हम लोग को ये पिन पे कनेक्ट करना। अब यहाँ पे हम लोग को इशू आएगा तो हम लोग को ऑब्वियसली यहाँ पे जंप लगाना पड़ेगा। बाहर कोई चार जंप्स लगाने से अच्छा तो एक ही जंप है। हम लोग अगर इस तरह का जंप लगा लेते हैं थोड़ा टॉलरेंस रख के, तो हमारा ये Arduino बन चुका है। इसको बस प्रोग्राम करने के लिए एक इशू ये आएगा कि हम लोग यू आर्ट पे हम लोग प्रोग्राम कर सकते हैं, या तो पहले ऑब्वियसली हम लोग को आ, इसको ये करने के लिए बूट लोडर अपलोड करने के लिए हम लोग को यहाँ पे एस पी आई पे हम लोग को इसको बूट लोडर अपलोड करना पड़ेगा चिप को। वो तो मैं रिकमेंड करूँगा उसके लिए अलग से एक बोर्ड बनाने के लिए, और वो बोर्ड में एक जिप सॉकेट रहता है जो आ, आपको मालूम रहेगा कि उसमें एक लीवर रहता है, जब हम लोग उसको लीवर को नीचे करते हैं तो वो आईसी को पकड़ लेता है स्पॉट में। वो जिप सॉकेट रहता है, वो जिप सॉकेट यूज़ करके हम लोग एक एक्सटर्नल बूट लोडर प्रोग्रामर हम लोग बना सकते हैं। मेरे ख्याल से मैंने अपने Arduino ऑन अ ब्रेडबोर्ड वाले वीडियो में लास्ट में वो बोर्ड दिखाया भी है शायद। तो हमारा ये Arduino बन चुका है। अगर हम लोग को चाहिए कि हम लोग इसके साथ में ऊनो जैसा ही अगर हम लोग को साथ में ही सीरियल प्रोग्रामर भी चाहिए तो हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि एक आईसी आता है C H three forty G, हम लोग इसको वापस से लेयर डाल देते हैं मूव टू अदर साइड ये हमारा बॉटम लेयर पे आ गया। ये एक, ये सिर्फ इसमें एस ओ आई सी मतलब एस एम डी कंपोनेंट ही है ये। तो हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, अभी हम लोग अगर चाहते हैं इसको तो इसके यू आर्ट जो रह, इसका जो यू आर्ट है ये आर एक्स रहता है। अम, शायद गलत कनेक्शन कर रहा हूँ मैं। वो पिन आउट देख के हम इसमें यहाँ पे यू यू आर्ट कनेक्शन रहता है और यहाँ पे यू एस बी के लिए कनेक्शन रहता है। तो हम लोग यू एस बी पोर्ट लगा के हम लोग इसको आर्डुइनो ऊनो जैसा ही बना सकते हैं। ऑब्वियसली इसका पिन आउट देख के आपको करना पड़ेगा।